जिस तरीके से भारत ने Southafrica को Southafrica के अंदर टी ट्वेंटी सीरीज हराई है, सेना के अंदर पहला एस से जो शुरू होता है Southafrica, उसको तो हरा दिया है। अगला टारगेट है ऑस्ट्रेलिया का, जो क्या है टेस्ट का मुकाबला। क्या भारतीय टीम वैसे ही ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा सकती है? क्योंकि देखिए स्पार्क तो है, नजर आता है, और वाहिद एशिया की टीम है जो बाहर घुस के लोगों को हराती रहती है। हाँ, अब तो पाकिस्तान ने भी ऑस्ट्रेलिया को ओडीआई सीरीज हरा दी, ये भी बड़ी बड़ी चीज है, लेकिन जो कंसिस्टेंसी के साथ जो परफॉर्म करते हैं वो तो India ही है। जिस तरीके से अफ्रीका को अफ्रीका में आउटप्ले कर दिया, वर्ल्ड चैंपियन थे, सिर्फ India के चार प्लेयर थे फाइनल वाले, Southafrica के आप समझ लें आधी से ज्यादा टीम फाइनल वाली खेल रही थी, उसके बावजूद India ने तीन एक से हराया नहीं, उखेड़ के रख दिया। 283 दूसरी तरफ 141 के ऊपर ऑल आउट हो रहे हैं। ये Cricket खेली है उन्होंने, तो ये चीज की तारीफ तो बनती है। लेकिन बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी शुरू हो रही है, ये सीरीज खत्म हो गई है, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की प्रेडिक्शंस भी शुरू हो जाएंगी आज से ही लेके। लेकिन अभी जो First Test की Playing 11 थी ना, रवि शास्त्री ने, India के कोच भी रहे, India के एक्स क्रिकेटर रहे, बड़े बड़े लेजेंड है, उन्होंने बड़ी अच्छी जिसे कहते हैं ना Playing 11 बनाई है। इसके ऊपर तजज़िया मैं करना चाहूंगा। अगर India को जीतना है तो अच्छी Playing 11 तो खिलानी पड़ेगी, और इनकी Playing 11 मुझे बड़ी अच्छी लगी। हाँ, थोड़े से बैटिंग ऑर्डर में मैं चेंजेस करना चाहूंगा, अदरवाइज मुझे बहुत अच्छी इनकी Playing 11 लगी है। इनकी Playing 11 के मुताबिक India के जो ओपनिंग पेयर होगा होगा गिल जायसवाल का, वन डाउन के ऊपर केएल राहुल, नंबर चार पे कोहली। कोहली के बारे में कहते हैं किंग अपनी टेरिटरी में वापस आ गया हुआ है। ऋषभ पंत नंबर पांच के ऊपर, नंबर पांच के बाद नंबर छह पे ध्रुव जुरेल, नंबर सात के ऊपर जडेजा या वाशिंगटन सुंदर में से कोई एक, नंबर आठ के ऊपर नीतीश कुमार रेड्डी, क्या शानदार चॉइस की है। नंबर नौ के ऊपर बुमराह, नंबर दस के ऊपर दीप आकाशदीप और नंबर ग्यारह के ऊपर सिराज। इन्होंने बड़ी शानदार Playing 11 बनाई है। अगर आप इनकी देखेंगे, देखिए स्पिनर तो एक ही खेलेगा, अश्विन, सुंदर या जडेजा में से कोई एक ही खेलेगा, और ज्यादा चांसेस किसके हैं, जडेजा या सुंदर के ही हैं। अगर मुझसे पूछेंगे तो मेरी 11 होगी ना, इनकी 11 बड़ी शानदार है, दस में से इनको नौ नंबर तो मिलते ही, बड़ी मजबूत 11 बनाई है। इसके अंदर सबसे बड़ी चीज है कि चार फास्ट बॉलर हैं, सिराज नए बॉल से, बुमराह नए बॉल से, आकाशदीप नए बॉल से तबाही मचा सकते हैं। नीतीश कुमार रेड्डी जो है ना एक ऑलराउंडर है, बल्लेबाज भी शानदार है, बॉलर भी अच्छा है, तो ये बड़ा इफेक्टिव साबित हो सकता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। इसको भी टीम में रखा है। फिर जैसे कहते हैं ना पांचवा स्पिनर आपके पास होगा, तो ये भी ऑप्शन है आपके पास। लेकिन इन्होंने क्या किया, सरफराज को बाहर किया है, रोहित तो वैसे नहीं खेलेगा, अश्विन को बाहर करके नीतीश कुमार रेड्डी को लेकर आया, सरफराज की जगह ध्रुव जुरेल को लाया। अगर मुझसे पूछेंगे ना मेरी इलेवन, मेरी इलेवन ये होगी, यही होगी, लेकिन इसके अंदर चेंजेस होंगे। वो क्या होंगे कि केएल राहुल है ना, मैं उसको ओपन करवाऊंगा जायसवाल के साथ, शुभमन गिल की वन डाउन की पोजीशन खराब नहीं करूंगा, वो वन डाउन पे रन कर रहा है, उसको Let him play at one down, उसको खेलना तो वन डाउन के ऊपर। कोहली नंबर चार, नंबर पांच पे, पंत नंबर छह के ऊपर, जुरैल नंबर सात के ऊपर मैं नीतीश कुमार रेड्डी को भेजूंगा क्योंकि वो अच्छा बल्लेबाज है। वो जडेजा इतना उसको ऊपर आप भेज के उस पर जैसे कहते हैं उसके ऊपर कॉन्फिडेंस आप डाल सकते हैं, तो उसको मैं इस पोजीशन में भेजूंगा। फिर जडेजा या सुंदर में से मैं वाशिंगटन सुंदर के साथ जाऊंगा। सुंदर के साथ इसलिए जाऊंगा, देखो दोनों लेफ्टी हैं, लेकिन वो जो है ना अगर आप देखें तो वो राइट हैंड से बॉलिंग भी कर सकता है। अब देखना पड़ेगा कि ऑस्ट्रेलिया की Playing 11 के अंदर कितने लेफ्टी हैं, कितने राइट हैंडर के बल्लेबाज हैं। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो फिर बुमराह, आपको पता है दीप, आकाशदीप को बुमराह से ऊपर बैटिंग करवानी चाहिए क्योंकि आकाशदीप बैटिंग कर सकता है, उसको बाद में ना भेजो, उसको ऊपर भेजो बुमराह से। फिर सिराज, तो ये मेरी भी Playing 11 यही होगी, लेकिन थोड़े से चेंजेस होंगे। बड़ी स्ट्रॉन्ग 11 है जो कि कभी भी किसी को कहीं भी हरा सकती है।